ओम शांति। आज मेरा जो प्रश्न है आपसे वो ये है कि जैसे बाबा ने कहा कि आ, सबको ये समझाओ कि तुम परमात्मा नहीं हो और हर एक धर्म की आत्मा को ये समझाओ कि तुम अपने को आत्मा समझ परमात्मा बाप को याद करेंगे तो तुम्हारे विकर्म विनाश होंगे, है ना। अब मुझे ये बताओ कि अगर मैं अपने आप को परमात्मा समझूं या मैं अपने को आत्मा समझूं, इन दो बातों में क्या अंतर होता है? मैं अगर अपने आप को परमात्मा समझूं या मैं अपने को आत्मा समझूं, इसमें अंतर क्या पड़ता है? मैं ये प्रश्न नहीं पूछ रही हूँ कि हम परमात्मा हैं या नहीं है। <laughs> परमात्मा तो हम नहीं हैं, हम आत्मा हैं, वो परमात्मा है। लेकिन मैं अपने आप को आत्मा समझती हूँ या मैं अपने आप को परमात्मा समझती हूँ, इन दोनों बातों से क्या अंतर पड़ता है? क्योंकि जहाँ तक मैं समझती हूँ इस बात की क्लैरिटी में कमी है, है ना। क्योंकि सब लोग, हम लोग यही सुनकर बड़े हुए ना कि हम भी परमात्मा हैं, तो आज हम समझते हैं हम आत्मा हैं, तो फिर हम समझते हैं हाँ हम आत्मा हैं, पर हम अपने को परमात्मा भी समझे तो क्या डिफिक क्या दिक्कत है, है ना। तो अपने को आत्मा समझने में और अपने को परमात्मा समझने में अंतर क्या पड़ता है वो कौन बताए। देखो, जब मैं जब आ, बहुत सालों पहले की बात बता रही हूँ, तो मुझे जब मैं भगवान की ज़रूरत के बारे में सोचती थी तो आ, मैं इसीलिए नीड फॉर गॉड पे ज़रूर सेशन कराती हूँ। जब भी मैं राजयोग के सेशंस कराती हूँ तो उसमें मैं नीड फॉर गॉड का एक सेशन ज़रूर कराती हूँ। एंड that is because मुझे वाइल ग्रोइंग अप बा, बहुत बार ये प्रश्न आता था कि हमें भगवान की क्या ज़रूरत है, और मुझे जो उत्तर तब से ही मन में आता था वो ये था कि अगर आपको अपने वर्तमान स्वरूप से कुछ बेहतर बनना है, बड़ा बनना है, ग्रो करना है, तो आपको उसका संग करना पड़ेगा जो आपके वर्तमान स्वरूप से बड़ा है, बेहतर है और इन अ हायर पोजीशन है।
क्योंकि हम अभी लिमिटेड हैं, है ना। और अगर हमारे हाँ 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 हमारे अंदर जो भी जो भी कुछ है आज वो लिमिटेड है, है ना। जैसे आज अगर हम अपना ज्ञान देखें तो हमारा ज्ञान लिमिटेड है। आज तो लिमिटेड नहीं है क्योंकि हम ज्ञान सागर के बन गए, पर जो आत्मा बाबा की नहीं बनी होती तो उसके ज्ञान की लिमिटेशन है। वो प्योरिटी को समझती नहीं है, वो शांति को नहीं समझती है, या उसके सुख की, प्रेम की, शक्ति की परिभाषा जो है वो बहुत डिस्टॉर्टेड है, है ना। और अगर हमें अलाइनमेंट में आना है, अगर हमें अपनी परफेक्शन में आना है, अगर हमें अपनी लिमिटेशन के बाहर जाना है, तो हमें उससे मिलना पड़ेगा जो हमसे बड़ा है, हमसे ऊंचा है, हमसे बेटर है, है ना। जैसे आप जब कुछ सीखना चाहते हैं तो आप स्कूल जाते हैं ना। क्यों स्कूल जाते हैं? क्योंकि आपको जो स्कूल में पढ़ाने वाला है वो प्रिज्यूमेबली, है ना, वो प्रिज्यूमेबली आपसे थोड़ा ज़्यादा जानता है, ठीक है, तो इसलिए आप जाते हैं। वो अलग बात है कि वो जो मनुष्य मत होती है, वो मनुष्य मत जब उसे मिलती है तो हम नीचे गिरते हैं या ऊपर उठते हैं वो नहीं पता, लेकिन जो भी हम जब भी किसी का संग करते हैं तो वो चाहे गुरु का भी संग होता है, तो गुरु का भी संग व्यक्ति इसीलिए करता है क्योंकि वो वो चीज़ जानता है जो मनुष्य नहीं जानता, है ना। लेकिन क्योंकि वो मनुष्य मत है तो इसीलिए वो उस आत्मा को अपनी हाईएस्ट ऑर्डर या अपनी परफेक्शन में स्थित नहीं कर सकती। ऑल राइट, तो जब हम अपने आप को रिफॉर्म करना चाहते हैं, जब हम अपनी लिमिटेशन के आगे जाना चाहते हैं, जो हम वर्तमान में हैं उससे ज़्यादा कुछ बनना चाहते हैं, तो हमें हायर सोर्स से कनेक्ट करना होता है। और इसीलिए हम प्रिज्यूमेबली जिनको हम सोचते हैं जो हायर सोर्स पे हैं, जैसे कि गुरु होते हैं, टीचर्स होते हैं, माता पिता होते हैं, हम ऐसा अज्यूम करते हैं कि वो हमसे ऊंचे हैं, इसलिए हम उनसे दुनिया में भी कनेक्ट करते हैं, राइट। लेकिन जो हाईएस्ट सोर्स है, प्योरेस्ट है, जो ट्रूथ है, केवल वही है जो सचमुच हमें हमारे लिमिटेशंस से निकाल सकता है, है ना, और वो है परमात्मा।
और जब हम शिव बाबा की महिमा सुनते हैं तो हम सुनते हैं ज्ञान का सागर, पवित्रता का सागर, शांति का सागर, प्रेम का सागर, सुख का सागर, सत्यता का सागर, सर्वशक्तिवान। अब आप सोचो कि जब हम बाबा से नहीं मिले थे तब हमारा ज्ञान कितना सीमित था। चाहे वो स्व का ज्ञान है, स्व के स्वरूप का ज्ञान है, स्व के गुणों का ज्ञान है, स्व की शक्तियों का ज्ञान है, चाहे वो दुनिया के आदि मध्य अंत का ज्ञान है, चाहे वो अपने आदि अनादि स्वरूप का ज्ञान है, वो कितना हमारा लिमिटेड था। और जब हम बाबा से मिले तो हमें बाबा ने ज्ञान सागर ने ज्ञान स्वरूप बनाया, राइट। तो जब हम ज्ञान सागर से मिलते हैं तो हम ज्ञान स्वरूप बनते हैं। और पहले हम अज्ञान सागर की तरह ही फंक्शन कर रहे थे, राइट। तो दुनिया में मनुष्य मत और परमत और मन मत के अधीन होकर हमारे अंदर जितनी भी अज्ञानता थी उसको डिस्पेल करने वाला या उसको रिप्लेस करने वाला बाबा का ज्ञान प्रकाश बनता है। आप एक लिस्ट बनाना कभी कि ज्ञान में आने से पहले आपका अपने बारे में क्या आइडिया था, आपका सृष्टि के बारे में क्या आइडिया था, आपका अपने आदि अनादि स्वरूप के बारे में क्या आइडिया था। हम तो यही समझते रहते थे हम बंदर हैं, है ना, या हम बंदर थे, या हमारे पूर्वज बंदर थे। और फिर हम यही समझते थे कि हमारा जो नेचुरल इंस्टिंक्ट है वो बंदरता है, है ना, लस्ट है, एंगर है, कॉपिंग है, ग्रीड है। तो हम उसी रूप से समझते समझते वैसे बनते भी जा रहे थे। लेकिन बाबा आता है तो बाबा हमें ज्ञान देता है, आदि मध्य अंत का, स्व का और बाप का। हमें पता चलता है कि हमारी लिमिटेशन ये नहीं है कि हमारा लौकिक पिता या लौकिक माता को, पहले हम लोग क्या सोचते थे, अगर लौकिक पिता या लौकिक माता को कोई शारीरिक बीमारी है, मान लीजिए किसी को कैंसर है या डायबिटीज़ है, तो मुझे भी डायबिटीज़ होगी, मुझे भी आगे जाकर कैंसर की प्रोबेबिलिटी है, ये बातें समझकर आगे बढ़ते थे। अब हमें पता चला हमारा पिता कौन है, तो हम गुणों शक्तियों में किसके जैसे हैं। तो हमारा ज्ञान अपने बारे में, सेल्फ इमेज और दुनिया के बारे में या सृष्टि के बारे में जो आइडिया है वो किस रूप से बदलता है। तो आप सोचो कि जैसे कार्डबोर्ड का, अ, फ्रेम है और अगर उसमें से हम एक छोटे से पिन होल से दुनिया देख रहे थे तो आप जैसे कि दरवाज़ा खुल गया है और हम पूरी दुनिया को बाहर जाके देख पा रहे हैं, <laughs> है ना। पहले तो हम यही समझते थे कि जो फिज़िकल है वो एग्जिस्ट करता है। अब आप सोचते हो आप फिज़िकल के साथ नॉन फिज़िकल की भी अवेयरनेस रखते हो। पहले आपको बस ये पता था मैं बोल रही हूँ, पर आपको ये भी नहीं पता था मैं साथ में सोच भी रही हूँ, मैं एक वाइब्रेशन भी रख रही हूँ, मैं एक इंटेंशन भी रख रही हूँ, है ना। तो अब आप हर लेवल पे अवेयर होते जा रहे हैं। तो जैसे कि एक पिन होल से एक दरवाज़ा खुल चुका है और आप वो बिगर पिक्चर देख पा रहे हैं जो पहले आपके एक्सेस में नहीं थी। इसके अलावा आप देखो, जो मुझे सबसे बड़ी चीज़ लगती है वो है हमारा कॉन्सेप्ट ऑफ लव। जब तक हम बाबा के नहीं बनते तो हमारा जो प्रेम का कॉन्सेप्ट होता है वो बहुत डिस्टॉर्टेड होता है। हमें प्रेम में, काम में और मोह में कोई अंतर नहीं पता होता <laughs> है ना। हम तो लस्ट को ही लव समझते हैं, हम तो अटैचमेंट को ही लव समझते हैं, है ना। और अगर कोई हमें कहता है कि हम तुमसे प्यार करते हैं तो इसीलिए तुम्हारा फ़र्ज़ बनता है कि तुम हमारे को फिज़िकली सेटिस्फाई करो, तो हम समझते हैं ये कोई अनरीजनेबल डिमांड नहीं है, ये तो एक प्रेमी की बहुत वाजिब डिमांड है, <laughs> है ना। और हम ये समझते हैं कि अगर कोई ऐसी डिमांड नहीं करता तो शायद वो हमें प्यार नहीं करता। और मैं, मैंने तो ये भी देखा कि जब हम बड़े हो रहे थे तो ऐसे भी मैंने यूथ देखे जो अगर जो सो कॉल्ड जो बॉयफ्रेंड होते हैं या जो भी होते हैं, वो अगर मारते हैं या कोई वायलेंस भी होता है उस रिलेशनशिप में तो उनको बड़ा अच्छा लगता है, क्योंकि उनको लगता है कि मेरे पे अधिकार जमाया जा रहा है, या आ, वो कहते हैं ना अपनों को ही टॉर्चर कर सकते हैं, तो जो टॉर्चर करता है वो हमारा अपना है। तो ये वाले कॉन्सेप्ट्स के साथ भी हम लोग चलते हैं <laughs> कि जो हमें सफोकेट करता है, जो हम पर अननेसेसरी डिमांड्स करता है या जो अपना गलत रीति से अधिकार जमाता है, वो प्यार है। और इसीलिए, और ये सारा आइडिया हमारा कहाँ से आता है? मनमत और परमत से, है ना। तो जो दुनिया में हम फिल्मों में देखते हैं या जहाँ से भी हमारी जर्नी होकर गुजर कर आती है, वहाँ से हम ये डिस्टॉर्टेड आइडियाज़ ऑफ लव लेकर आते हैं। लेकिन आप कभी विचार करना, यदि कोई व्यक्ति आपको खाना खिलाता है और शादी करता है और घर में रखता है और इस कारण से वो ये एक्सपेक्ट करता है कि आप उसको फिज़िकली सेटिस्फाई करना आपका धर्म है, तो इसको प्यार नहीं कुछ और कहते हैं। <laughs> है ना। और अगर लस्ट को एक्सचेंज ऑफर की तरह देखा जाए तो प्यार नहीं कुछ और है जिसको दुनिया में बहुत गंदा नाम दिया जाता है, है ना। लेकिन जब बाबा आते हैं तो बाबा हमें बताते हैं कि प्रेम में कोई तुम्हें किसी के काम वासना पूरी करना प्रेम नहीं है, या किसी की अननेसेसरी ज़िद पूरी करना प्रेम नहीं है। प्रेम तो बहुत अपलिफ्टिंग होता है, है ना। और बाबा हमें बताते हैं कि जब तुम किसी से प्रेम करते हो तो तुम्हारा उसके प्रति फ़र्ज़ ये होता है कि तुम उसे सद्मार्ग पर लेकर जाओ, है ना। तुम उस आत्मा को अपने पर डिपेंडेंट ना बनाओ, ना उसे अपने ग्रेटिफिकेशन का सोर्स बनाओ, ना खुद उसके ग्रेटिफिकेशन का सोर्स बनो, बल्कि उसको हेल्प करो ये रियलाइज़ करने में कि तुम भी एक संपूर्ण आत्मा हो, तुम क्यों इधर उधर भटक रहे हो, है ना। तुम क्यों इसके उसके पर आधारित होकर या निर्भर होकर सुख का अनुभव करना चाहते हो। तुम तो बीज हो जो शांत स्वरूप है, सुख स्वरूप है, शक्ति स्वरूप है। तुम्हें किसी और से शक्ति लेने की या सुख लेने की या शांति का मोमेंट्री अनुभव करने की ज़रूरत नहीं है। तो बाबा हमें बताते हैं शुद्ध प्रेम कैसा होता है। शुद्ध प्रेम वो नहीं होता जिस प्रेम में हम किसी को अपने पर आधारित कर देते हैं या निर्भर कर देते हैं, या हम उसका सोर्स बन जाते हैं या उसको अपना सोर्स बनाकर वो पैरासिटिक तरीके से जीना शुरू कर देते हैं, वो शुद्ध प्रेम नहीं होता। तो बाबा ने हमें हमारे प्रेम का कॉन्सेप्ट क्लियर किया कि वास्तव में प्रेम क्या होता है। और मैं नहीं समझती कि बाबा से मिलने से पहले हमें प्रेम समझ में आता था, है ना। और प्रेम के अंदर जो रचनात्मक शक्ति है, जो परिवर्तन शक्ति है, जो शक्ति है, जिस शक्ति से आत्मा शक्तिशाली बनती है, वो प्रेम की शक्ति है। लेकिन वो हमें अवेलेबल ही नहीं थी, क्योंकि प्रेम का सागर आया नहीं था, तो हमें प्रेम क्या होता है पता ही नहीं था। हमारे लिए तो यदि कोई थोड़ी सी ज़्यादा बात करे तो हमें या तो ये आइडिया मिलता था कि हम बहुत आकर्षक हैं इसीलिए ये हमसे ज़्यादा बात कर रहे हैं, या हमें ये लगता था कि इनका कोई स्वार्थ है या ये हमसे कुछ चाहते हैं इसलिए ज़्यादा बात करते हैं। तो कोई भी अगर हमसे कोई ज़्यादा इंटरेक्ट भी करता तो हमें उसमें स्वमान नहीं, कुछ ना कुछ देहाभिमान की उत्पत्ति होती थी। लेकिन बाबा ने हमें बताया कि शुद्ध प्रेम जो है वो क्या होता है।
और हर आत्मा का दूसरी आत्मा के साथ रूहानी प्रेम है। हमें किसी संबंध का आधार या किसी आकर्षण के आधार की ज़रूरत नहीं है एक दूसरे का कल्याण करने के लिए या एक दूसरे को उन्नति के मार्ग में आगे बढ़ाने के लिए। तो बाबा ने हमें ये सिखाया। मैं समझती हूँ कि जब तक मैं बाबा की नहीं बनी थी, मुझे नहीं पता था कि क्या कारण है जिसके लिए कोई अपना टाइम एनर्जी किसी के लिए दे सकता है, है ना। लेकिन अब हमें पता चला कि हाँ, कि हम एक स्पिरिचुअल फ्रेटर्निटी है और किसी को अपना टाइम एनर्जी देने के लिए इतना इनफ है कि हम जाने कि मैं एक आत्मा हूँ, ये मेरा आत्मा भाई है और ये डिज़र्व करता है अपने बाप को जानने, सत्य को जानना, और अगर मेरा टाइम एनर्जी उसमें लग सकता है तो it is a very good idea. तो ये जो शुद्ध प्रेम है, जो बाबा आकर निस्वार्थ प्रेम हमें देता, उसी से हमें प्रेम करना आता। हमें पहले प्रेम करना नहीं आता था। हम जिसको प्रेम कहते थे वो स्वार्थ था, विकार था, वो कुछ और था, मोह था, लेकिन वो प्रेम कभी भी नहीं था। बाबा हमें सुख की परिभाषा देता। हमें तो प्लेजर और सुख के बीच में अंतर ही नहीं पता था। हमें तो यही नहीं पता था कि अतीन्द्रिय सुख भी कुछ होता है, कि इंद्रियों से परे भी कोई सुख होता है, है ना। कि वो सुख होता है कि मैं कौन हूँ, मैं किसकी हूँ, ये सोच सोच कर मस्ती भी चढ़ सकती है। हम तो यही समझते थे कि हाँ, आइसक्रीम खाने का सुख क्या होता है, मॉल जाने का सुख क्या होता है, या कुछ खरीदने का सुख क्या होता है, वो तो हमें पता है। लेकिन ये सुख कौन सा होता है जिसमें आत्मा अपने को जानती है, अपने बाप को जानती है, तो उसको सुख का अनुभव होता है, ये हमें नहीं पता था कि अतीन्द्रिय सुख क्या होता है। हम शांति को नहीं पहचानते थे कि शांति धाम की शांति कैसी होती है और किस तरह से एक मेंटल स्विच से आप शांति धाम की शांति को एक्सेस कर सकते हैं, है ना। हमें शक्तियों का कॉन्सेप्ट हमारा कितना डिस्टॉर्टेड था। हम तो समझते थे शक्ति मतलब धन की शक्ति, तन की शक्ति, संबंध की शक्ति, है ना। लेकिन हमें ये नहीं पता था कि शक्ति माना सहन शक्ति, शक्ति माना सामना करने की शक्ति, शक्ति माना परिवर्तन शक्ति, निर्णय शक्ति, परख शक्ति, बुद्धि की शक्ति, है ना, मन की शक्ति, हमें ये नहीं पता था। तो जब तक हमें बाबा नहीं मिलता तो ना तो हम यथार्थ सत्य को जान सकते हैं, ना यथार्थ शक्ति को पहचान सकते हैं, ना यथार्थ प्रेम को जानते हैं। इसलिए बाबा कहते हैं ना यथार्थ। हम बहुत सारी चीज़ें जानते थे मनुष्य मत के आधार से भी, टीचर से, गुरुओं से, माता-पिता से हमने बहुत सारी चीज़ें सीखी थी, लेकिन वो कहीं भी छोटी सी भी करीब नहीं थी इस सत्य के, है ना। तो जो यथार्थ ज्ञान है, यथार्थ प्रेम है, यथार्थ शक्ति है, वो जब बाबा आता तभी हमें उसका परिचय मिलता है। आप कभी सोचते हो Murli क्या है? हाँ, Murli is the mind of God, है ना। परमात्मा का मन बुद्धि है Murli. तो जब हम Murli सुनते हैं तो हम परमात्मा के मन बुद्धि से कांटेक्ट करते हैं, और वो जो ज्ञान का सागर है उसकी बुद्धि में जो भी समाया हुआ है वो कंटेंट जैसे हमारी बुद्धि में ट्रांसफ़र होता है। इसीलिए तो भक्ति में कहते हैं ना, भगवान बुद्धिवानों की बुद्धि है। और ये जो बुद्धिवानों की बुद्धि बाबा है, जब हमारी बुद्धि बाबा की बुद्धि से जुड़ती है तो हम बुद्धिवान बन जाते हैं। हमारे अंदर वो समझ, वो शक्ति आती है जो पहले हमारे को एक्सेस नहीं था जिस चीज़ का। तो बाबा हमें कहते हैं कि तुम अपने को ही परमात्मा समझोगे तो तुम तो फिर वो कुएँ के मेंढक की तरह हो गए ना, जो कुएँ में पड़ा रहता है और समझता है यही दुनिया है और इसके बियॉन्ड तो कुछ है ही नहीं क्योंकि मैंने देखा ही नहीं है। लेकिन फिर उस मेंढक को एक मनुष्य चाहिए होता है जो उसको कुएँ से निकाल कर बाहर निकाल कर दिखाता है कि देखो दुनिया इतनी बड़ी है, तुम तो अंदर से कुछ भी देख नहीं पा रहे थे। तो ऐसे ही हम वो कुएँ की मेंढक की तरह अंदर पड़े थे और हम समझते थे जितना हम जानते हैं, जितना हम समझते हैं उतना ही सत्य है। और हम बाहर की दुनिया कैसी है या सत्य क्या है या कितना विशाल है या कितना बेहद है, इस बात को नहीं समझते थे। तो जो बाहर है, जो एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल है, है ना, वो आकर हमें वो तीनों लोकों की, तीनों कालों की सैर कराता है जो हमारी बुद्धि के परे था। और फिर हमारा जो होराइजन है वो कितना ब्रॉडन होता है जो पहले नहीं था, है ना। हम इन आँखों के, दो आँखों के परे देख पाते हैं, इन दो कानों में तुम भक्तों की पुकार सुनते हो। आप भक्तों की पुकार, भक्त कोई आपके पड़ोस में चिल्ला रहे हैं क्या? <laughs> भक्तों की पुकार कैसे सुनेंगे, है ना। तो भक्तों की पुकार सुनना हमें आ जाता है ना। हमें मनुष्य की वेदना, मनुष्य के अंदर के भाव भावनाएँ पढ़ना आ जाता है। बाबा हमें कितना त्रिकालदर्शी, त्रिनेत्री और त्रिलोकीनाथ बनाता है कि हम तीनों लोकों की सैर कर पाते हैं, तीनों कालों में अपने आप को देख पाते हैं, और जो ये आँखें नहीं देख पाती उन भावों को समझ पाते हैं, उन भावनाओं को देख पाते हैं, उस हृदय की जो पीड़ा है उसको महसूस कर पाते हैं, है ना। दुखी आत्माओं के दुख को समझ पाते हैं। मनुष्य आज किसी के दुख को नहीं समझ पाता। बच्चा जब इरिटेटेड होता है या अनप्रेडिक्टेबली बिहेव करता है तो पेरेंट्स समझते हैं ये बीमार हो गया है, इसको साइकाइट्रिक दवाइयाँ चाहिए, लेकिन उसको कुछ नहीं चाहिए होता है, उसको अटेंशन चाहिए होता है। लेकिन वो अटेंशन उसको नहीं देते, बाकी दवाइयाँ देते हैं। तो बाबा हमें कितना कुछ सिखाता है कि हम आत्मा के व्यवहार के परे जाकर देख पाते हैं इस आत्मा को क्या चाहिए ना। मुझे याद है एक बार एक विमेंस डे पर हम प्रोग्राम कर रहे थे, तो एक माता जो थी वो बोलने ही ना दे, पूरे प्रोग्राम में वो जैसे एक भी सेंटेंस मुझे बोलने नहीं दे रही थी। और मुझे 15-20 मिनट के बाद ये आइडिया हो गया था कि आज ये प्रोग्राम हो नहीं पाएगा। तो मैंने उस प्रोग्राम को जैसे तैसे आधे पौने घंटे में रैप अप किया। उसके बाद मैंने देखा कि सभी उठकर जा रहे थे और वो माता जो है वो बैठी थी। लेकिन मोस्टली अगर किसी का इंटेंशन बुरा होता है तो सबसे पहले उठ के चले जाएंगे ना कि ये कहीं हमें चार्ज ना करें या ये कहीं हमें पकड़े ना। लेकिन वो माता बैठी रही। तो मैं गई और मैंने उसको उठाया और गले लगा लिया। तो बहुत ज़ोर ज़ोर से फूट फूट के रोने लगी। तो मैंने कहा क्या हुआ? तो मुझे कहती है कि मैं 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 छोटी थी तो मेरा शारीरिक शोषण हो गया। तो जब भी विमेंस डे पर ये बातें होती हैं ना कि विक्टिम ब्लेमिंग मत करो और विक्टिम जो है वो आ, उसका कर्मों का हिसाब किताब है, या ये बात होती है कि जो परपेट्रेटर है वो भी वीक सोल है, मेरे तो तन बदन में आग लग जाती है। मैं तो जान समझ ही नहीं पाती कि आप लोग ऐसी बातें कर भी कैसे सकते हो। हालांकि मैं ये समझती हूँ कि जो आप कह रहे हो वो ठीक है, लेकिन फिर भी उसको मैं बर्दाश्त नहीं कर पाती और मैं बहुत सॉरी हूँ अपने बिहेवियर के लिए, लेकिन मैं अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पाई। तो बाबा हमें ये देखना सिखाता है कि हर बुरे बिहेवियर के पीछे एक कमज़ोर आत्मा है और ये बात कोई और नहीं देख सकता। आज बाबा जो कहता है ना वरदान में कि तुम देखो साक्षात्कार मूर्त बनो, क्योंकि तुम्हें समझ आना चाहिए तुम दुनिया की तरह सोए नहीं हो। सोए नहीं हो मतलब वो दो आंखों से तो लोग सोते, हम भी सोते हैं, लेकिन ये जो तीसरा नेत्र है जिससे महसूस कर पा रहे हैं हम कि आत्माओं के हालात क्या हैं और आत्माओं की आज ज़रूरत क्या है और पुकार क्या है, तो वो जो तीसरा नेत्र खुला हुआ है वो हमें सोने नहीं देता और हम समझ पाते हैं कि हम सो नहीं सकते। हम आत्माएं शिव बाबा से जो इतना खजाना प्राप्त कर रही हैं, हमें अन्य आत्माओं को उसका दान देना पड़ेगा और हम सोना अफोर्ड नहीं कर सकते, या हम अलबेलापन या अपना टाइम एनर्जी वेस्ट करना हम अफोर्ड नहीं कर सकते। हमारा सब कुछ ईश्वरीय सेवा के लिए है।
तो बाबा हमें इतना सुजाग, इतना जागृत बनाता है जो दुनिया में और कोई किसी को नहीं बना सकता। और बाबा कहते हैं कि अपने को परमात्मा समझने से तुम्हें फिर ज्ञान, गुण और शक्ति देगा कौन? तो ज्ञान, गुण और शक्ति का जैसे सिस्टर ने कहा ना कि वेयर हाउस तो बाबा है ना, तो हम तो स्टोर है, वो भी खाली स्टोर, तो भरेंगे कैसे जब हमारा कनेक्शन वेयर हाउस से होगा। लेकिन वो जो वेयर हाउस है उसको अप्रिशिएट कर पाना और अपने खालीपन को भी अप्रिशिएट कर पाना, क्योंकि कई बार ऐसा होता है, मैं आज ये बात क्यों कह रही हूँ, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि व्यक्ति कहता है क्या फ़र्क पड़ता है हम क्या बिलीव करते हैं, है ना। कई बार व्यक्ति कहता है क्या फ़र्क पड़ता है हम अपने को आत्मा समझते हैं या परमात्मा समझते हैं, है ना। कुछ भी समझे, हम तो है, हम तो हम ही रहेंगे ना। लेकिन बात यह है कि बहुत फ़र्क पड़ता है। हम अपने को आत्मा समझते हैं तो हमें पता चलता है कि एक परमात्मा भी है और हम उसे ढूँढने की, जानने की कोशिश करते हैं और फिर उससे अपने आप को भरने का प्रयत्न करते हैं। और जो हम खुद को ही परमात्मा समझ लेते हैं तो हम अपनी लिमिटेशंस को भी परमात्मा पर डाल देते हैं। जो हमने भक्ति में भी किया ना, हमने भक्ति में क्या किया, जो जैसे हम थे हमने भगवान को वैसा बना दिया, क्योंकि हमने कहा हम जैसे हैं भगवान वैसा ही है, है ना। तो हमें भगवान के जैसा बनने की क्या ज़रूरत है, हम भगवान को अपने जैसा बना देते हैं। उसको भी चिलम पिला दो, उसको भी भांग खिला दो, है ना, उसकी भी दस पंद्रह शादियां करवा दो, उसको भी विकारी दिखा दो, उसको भी कमज़ोर दिखा दो, चोर दिखा दो, है ना। तो हमने यही तो किया। क्यों? क्योंकि हमारे अंदर जो भी लिमिटेशंस थी हमने उस पर डाल दी, क्योंकि हमने कहा हम ही तो परमात्मा है, तो हमारे अंदर जो अवगुण है वो परमात्मा के अवगुण है। लेकिन वास्तव में था उल्टा, हम परमात्मा नहीं है, परमात्मा की हमें ज़रूरत है ताकि हम हम बन सकें। आज तो हम हम भी नहीं हैं तो हम परमात्मा कैसे बन जाएंगे, है ना। तो हम हम बन सकें, जो हम देवात्मा थे हम वो बन सकें, हम खुद से मिल सकें, इसके लिए हमें खुदा चाहिए, है ना। खुदा आता है तो हमें खुद से मिलाता है, हमें सत्य से जोड़ता है। और जो हम खुदा से नहीं मिलते तो हम खुद से भी दूर रहते हैं ना। मुझे याद है एक बार एक ऐसे ही बहुत ऑर्डिनरी सी सेटिंग में एक डिस्कशन हो रहा था, तो किसी ने कहा कि आ, आ, कोई भी व्यक्ति किसी दूसरे से ज़्यादा वाइज नहीं है क्योंकि सबके अंदर भगवान है।
है ना? तो हम क्या करते हैं कि हम कुछ भी सीखने की कोशिश नहीं करते। हम ये जो आइडियाज़ हैं इनको इसलिए यूज़ करते हैं ताकि हम अपनी ईगो को फीड कर सकें, है ना? और ईगो क्या करती है? हमारी ब्लाइंडनेस को जस्टिफाई करती है, है ना? व्यक्ति क्रोध कर रहा है पर उसको पता नहीं है क्रोध कर रहा हूँ, क्यों? ईगो में है। व्यक्ति को कुछ, व्यक्ति अज्ञानी है लेकिन उसको ये नहीं पता कि मैं अज्ञानी हूँ, क्यों? क्योंकि ईगो की परत उसको जानने नहीं देती। ऐसे ही हम ये जो हमारे अंदर भी परमात्मा है, इसको भी, ये कॉन्सेप्ट को भी हम अपनी ईगो को फीड करने के लिए यूज़ करते हैं। और हम अपने अंदर ये सोचते हैं कि हमारे अंदर भगवान है और हम खुश हो जाते हैं इस बात में, लेकिन फिर अगर हम इसी बात में खुश हो जाएंगे तो ये कॉन्सेप्ट हमें कुछ भी सीखने से, कुछ भी बढ़ने से आगे या ग्रो करने से बहुत रोक देता है। इसीलिए बाबा कहते हैं हर एक आत्मा को समझाओ कि तुम एक आत्मा हो, तुम परमात्मा नहीं हो। और तुम आत्मा भी कौन सी आत्मा हो? आज डिप्लीटेड आत्मा हो। तो तुम्हें परमात्मा की बहुत आवश्यकता है। और तुमने जो ये अज्ञानतावश इतने सारे विकर्मों का बोझ अपने ऊपर डाला है, इस विकर्म को विनाश करने के लिए, विकर्म को विनाश कैसे करते हैं हम परमात्मा से जुड़ के? पहली बात तो हम विकर्मों को समझते हैं। जब हम अपनी सत्यता को समझते हैं, जब हम अपनी ओरिजिनलिटी को समझते हैं, तो हमें समझ आता है कि कौन सी चीज़ हमें शोभा नहीं देती थी और हमने की, है ना। जब हमें पता ही नहीं था हम पवित्र आत्माएं हैं, तो हमें अपवित्रता नेचुरल लगती थी। अब जब हमें पवित्र है हम ये पता चलता है, तो हमें अपवित्रता से विकर्म बना ये मालूम पड़ता है। तब तो हम एक तो पहली बात धारणा करते हैं, तो हम नया विकर्म करने से च-, के, करने से अपने आप को रोकते हैं। और दूसरा है अपनी पवित्रता के अनुभव को बढ़ाकर जितनी भी अपवित्रता के संस्कार थे या उस अपवित्रता के आधार से जो भी हमने कर्म किए, उसका जो बोझ हमारे ऊपर है उसको योग अग्नि में दग्ध करते हैं। तो बाबा कहते हैं कि जब तक तुम अपने को आत्मा नहीं समझोगे और परमात्मा को याद नहीं करोगे तो तुम्हारे विकर्म विनाश नहीं हो सकते। और अपने को परमात्मा समझने से कोई विकर्म विनाश हमारे नहीं होंगे। और हम अपने को परमात्मा समझते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा हमारी फॉल्स ईगो जो है वो फीड होती है। ठीक है, तो ये जो आज मैं चाहती थी थोड़ी क्लैरिटी हो, क्योंकि कई बार हम भले एक दो लाइन में समझते भी हैं, पर हम शायद अप्रिशिएट नहीं कर पाते कि परमात्मा हम आत्मा को क्या से क्या बना रहा है, है ना। क्योंकि मनुष्य की मेमोरी बहुत शॉर्ट लिव्ड है ना, तो जैसे ही हम थोड़े से बेहतर हो जाते हैं हमें पता ही नहीं चलता हम किस गटर में पड़े थे <laughs> है ना, कि हमें क्या क्या नहीं आता था। हमें ऐसा लगता है हम तो पहले से ही ऐसे थे, हम तो ऐसे ही हैं, लेकिन हमें भगवान ने बनाया है, इस बात को हमें कभी भूलना नहीं चाहिए, है ना। और एक हम लोग जब यूनिवर्सिटी में पढ़ते थे तो हमारे प्रोफेसर एक बहुत अच्छी बात कहते थे, when the child grows up then he forgets the mother. तो जिससे सब कुछ मिलता है, जैसे ही बच्चा बड़ा हो जाता है तो उसी में ही कमियां भी निकालने लगता है। खैर बाबा में तो कोई कमी नहीं निकाल सकता क्योंकि बाबा में कोई कमी है नहीं, लेकिन हम कभी-कभी ग्रैटिट्यूड भी नहीं रखते, है ना। ग्रैटिट्यूड भी नहीं रखते क्योंकि हम भूल जाते हैं कि हम कौन थे, कहाँ पड़े थे, हमें बाबा ने क्या-क्या दिया, हमारे अंदर कितनी समझ पैदा की, कितना स्वमान पैदा किया, कितनी शक्ति भरी। और बाबा ने आज कहा ना कि सहयोगी ही सहज योगी बनते हैं, क्योंकि जहाँ हमारा तन मन और धन लगेगा वहीं पर हमारा योग लगेगा। क्योंकि आप जहाँ पर टाइम इन्वेस्ट करेंगे, जहाँ एनर्जी इन्वेस्ट करेंगे, जहाँ पर आपका धन लगेगा, वहीं पर ही आपकी बुद्धि जाएगी, है ना। तो अगर हमारा बुद्धि योग अभी भी बाबा से नहीं लगता तो वो इसलिए है क्योंकि हम सहयोगी नहीं बनते, है ना। कई बार मनुष्य जो है, आप देखना, आपको कोई चीज़ फ्री मिली होगी, आप अपने जीवन में झांक कर देखना, कोई चीज़ आपको फ्री मिली और किसी चीज़ के लिए आपने एक्स्ट्रा पेमेंट कर दी। जैसे मान लो कि कोई दस रुपए की चीज़ है, आपने उसको सौ रुपये में ख़रीदा है, वो दस रुपए की चीज़, लेकिन आप उसको सौ की तरह संभाल कर रखते हैं क्योंकि आपने उसके सौ रुपये दिए। <laughs> और अगर सौ रुपये की चीज़ है लेकिन आपने फ्री में लिया है ना, तो आपको उसकी कदर नहीं होती, है ना। आप कहते हैं तो फ्री आई थी, ये फ्री गिफ्ट है, तो उसकी कदर नहीं करते, है ना। तो बाबा कहते जिस भी चीज़ में हमारा इन्वेस्टमेंट नहीं होता ना, उसकी हमें कदर नहीं हो सकती। और जिस चीज़ की हमें कदर ही नहीं है वो हमारे अंदर शक्ति कैसे भरेगी, ठीक है। तो इसीलिए बाबा, बाबा जो हमें देता है उस हर चीज़ की हमें कदर करनी है और कदर करना माना यज्ञ सहयोगी बनना। और जब हम यज्ञ सहयोगी बनते हैं तब पता चलता है कि हम बाबा से जो हमें मिला उसकी कदर रखते हैं और रेसिप्रोकेट करते हैं। और ऐसे बच्चों का योग बाबा से निरंतर लगता है और बाबा से सर्व खजाने प्राप्त करने की विधि ही है योग करना। तो जब तक योग ही नहीं लगेगा तो खजाने मिलेंगे कैसे, है ना। मैं कभी-कभी सोचती हूँ, इतना ऊंचा ज्ञान, इतना प्यार, इतनी शक्ति बाबा हमें देता है, फिर भी परिवर्तन क्यों नहीं होता? क्योंकि इतना कुछ मिलते भी योग हमारा इस तरफ नहीं रहता, है ना। और योग क्यों नहीं रहता? क्योंकि कदर ही नहीं है कि कौन मिला है। और जो कदर हो तो कितने हम योगी बने और कितने हम बाबा से खजानों को बुद्धि में भी, मन में भी, संस्कारों में भी धारण कर हम कितने न भरपूर बन जाएं।